हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel, another day another vlog of my life. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक मज़े में। आहिस्ता बात कर रही हूँ क्योंकि बहुत सुबह सुबह का टाइम है। हाँ, दुजाना ऑलमोस्ट स्कूल जाने के लिए रेडी है, टेन फिफ्टीन मिनट्स में उसने निकलना है। बैबरस एंड जिब्राइल तैयार होकर नाश्ते कर रही हैं और मीकाइल सो रहा है। क्यों मीकाइल सो रहा है? क्योंकि मीकाइल कल एक्चुअली हम लोग गए थे, हम जाते हैं जिम, लाइक हम लोग जाते हैं सर्विस प्लेस और वहाँ पे मैं जाती हूँ जिम और ट्वाइस अ वीक मैं जिब्राइल एंड मीकाइल को छोड़ देती हूँ उनके स्विमिंग पूल में ताकि बच्चे स्विमिंग कर लें। इन दोनों को बड़ा शौक है स्विमिंग का। तो कल मीकाइल वापस आया तो कहता मुझे बॉडी एक्स हो रही हैं, मैंने सुला दिया, दवाई शवाई दी, मैंने सुला दिया। तो सुबह मैंने उसको उठाया कि उठ के शॉवर वगैरह ले ले, लेकिन उसने बोला कि माँ मेरा थ्रोट जो है वो बहुत ही है और दर्द कर रहा है मुझे। तो मैंने उसको लेट कर दिया है सोने के लिए। मैंने कहा चलो तुम सो जाओ, और बिल्कुल इस रूम के साथ उसका रूम है, इसलिए मैं ज़रा आहिस्ता बोल रही ताकि वो ना उठ जाए, आराम से वो अपना रेस्ट करे और रेस्ट करने के बाद वो उठे। जी तो मैं सुबह सुबह इस कमरे में क्यों आके बैठ गई, वीडियो बना रही हूँ, क्योंकि मैं आई थी कमरे को क्लीन अप करने के लिए, लाइक बेड्स वगैरह बनाने के लिए। तो वो ये सामान मुझे यहाँ पे नज़र आया तो मैंने कहा जल्दी से आपको दिखा दूँ क्योंकि उसके बाद मुझे ये समेटना है। तो सामान कौन सा है? सामान जनाब मेरी एक नेबर है, वो मेरी फ्रेंड भी कह ले सकते हैं आप, वो गई थी पाकिस्तान, तो वो वहाँ से मेरे लिए कुछ चीज़ें लेके आई, तो मैंने कहा जल्दी से आपको दिखाती हूँ क्योंकि फिर मैंने उसको रख दिया ना तो फिर उसके बाद वो मैं निकालना मुश्किल हो जाता है, और जब तक वो चीज़ें बाहर सिम, वो सिमटती नहीं है, बाहर पड़ी होती है तो मुझे वैसे उलझन हो रही होती है। तो चलें जल्दी से आपको दिखाती हूँ कि वो क्या कुछ लेके आई है। आ, सबसे पहले तो वो ये लेके आई चूड़ियाँ। ये चूड़ियाँ देखें, I think ये कांच की हैं, मुझे इनकी आवाज़ से लग रहा है ये कांच की हैं और ये जिब्राइल का साइज़ है। तो ये वो लेके आए जिब्राइल के लिए चूड़ियाँ। हाँ ये हैं। उसके अलावा क्या है? हाँ हाँ ये है, ये लेके आई हैं जी वो बुंदे, और बुंदे वाले देखें। आ, मैं आर्टिफिशियल ज्वेलरी ज़्यादा पहनती हूँ, आप लोगों ने नोट किया होगा मैं ज़्यादा गोल्ड ही पहनती हूँ जब भी पहनती हूँ। मुझे ज्वेलरी बाय करने का शौक है लेकिन ज्वेलरी पहनने का शौक बिल्कुल भी नहीं है। तो एक ही वो बुंदे लेके आई है, जिब्रा बैबरस पहनेगी, और बैबरस ने भी जब से गोल्ड के पहने उसने भी चेंज करना छोड़ दिया, वरना ये पीछे मेरे एक क्लोजेट है बैबरस की, ये ज्वेलरी क्लोजेट है, आपने इसका शायद देखा होगा, मैंने एक दफ़ा इसका डिटेल टूर दिया था, आप लोगों को नहीं देखा तो आप मुझे बताइएगा, मैं दोबारा से आपको दिखाऊंगी कि इसकी ज्वेलरी बॉक्स में क्या क्या चीज़ें होती हैं। साथ में एक ये इयर रिंग्स हैं, ये I think ये ऊपर पहनने वाले हैं, लाइक मुझे नहीं पता, आ, मैंने तो खोले भी नहीं हैं। तो बस ये ऐसे एक ही इयर रिंग्स हैं, और एक ये वो मेरे लिए लेके आई है शॉल है, ये वाली ब्लैक शॉल। आपको पता है मुझे ब्लैक कलर अच्छा लगता है, हर वक्त ब्लैक हिजाब, ब्लैक स्कार्फ, ब्लैक चीज़ों में होती हूँ, तो ये ब्लैक वाली एक वो मेरे लिए शॉल लेके आई हैं। और एक जो सबसे मज़े की चीज़ लेके आई ना, मैं आपको दिखाती हूँ वो क्या है, वो है जनाब ये परांदा।
ये परांदा देखें, एक्चुअली ये परांदा जब मैंने जब वो लेके आई ना तो मैं हैरान हो गई। मैंने कहा इनको ये क्या ख्याल आया परांदे लाने का। तो परांदे देख के मुझे बहुत सारी यादें भी आई, क्योंकि जब हम लोग बहुत ज़्यादा यंग थे ना, लाइक छोटे होते थे, क्योंकि हम लोग पंजाब से हैं तो पंजाब में वो लाचे और चूड़ीदार पजामे और लॉन्ग शर्ट्स वो बड़े फैंसी कपड़े हुआ करते थे। तो मेरी अम्मी, क्योंकि बाल हमारे हमेशा से लंबे रहे हैं, हम छोटे छोटे भी थे ना, जैसे जिब्राइल एंड बैबरस के बाल है ना, वैसे ही मेरे बाल भी हमेशा लंबे रहे हैं, कभी छोटे बाल नहीं हुए। तो मेरी अम्मी हमारे लिए परांदे बनाया करती थी, तो हम लोग वो फैंसी कपड़ों के ऊपर परांदे भी पहनते थे। और लेकिन देखे ना ये छोटा परांदा है, इतने तो मेरे बाल भी नहीं है, लाइक नो ये तो बहुत छोटा है। तो मेरी अम्मी जब हमें परांदा पहनाना होता था तो मेरी अम्मी स्पेशल परांदे बनवाती थी लंबे वाले, क्योंकि मेरी अम्मी का दिल होता था कि परांदा यहाँ से स्टार्ट हो। अगर आप मिड वे परांदा उसके अंदर डालते थे ना, उसके अंदर गूंदना स्टार्ट करते थे, तो वो उसकी ये जो गिरे है ना, ये वाला गिरा नजर आती थी। तो मेरी अम्मी हमेशा परांदे ऑर्डर पे बनवाया करती थी हमारे लिए, क्योंकि हमारे बाल लंबे होते थे। तो मैंने ये परांदा देखा, मैंने बैबरस को बोला, बैबरस मैं तुम्हारे बालों में कभी ये डालूंगी, क्योंकि मैं नहीं कर सकती, मुझे तो इतना हेडेक होता है मेरा। तो ये एक hairstyle जो है ना, बेशक मैं सुबह सुबह उठ के बैठी हूँ, जैसे अभी बैठी हूँ कि बिल्कुल भी तैयार नहीं हुई, बेशक मैं तैयार हुई हूँ, शादी है, ईद, बकरा ईद, कोई फंक्शन है, मैं ऐसे ही होती हूँ। बल्कि मुझे पिछले कुछ दिनों से कुछ लोगों ने मुझे मैसेजेस किए, गुल हम आपके इस hairstyle से बोर हो गए हैं। तो मैंने कहा भाई आप लोग बोर हो गए हैं, मैं कुछ नहीं कर सकती, क्योंकि मुझे इसके अलावा अपने पे कोई बाल ना अच्छे लगते हैं, ना मुझे इसके अलावा अपने कोई कंफर्टेबल फील होता है। मैं बिल्कुल सिर्फ यही बन बनाती हूँ, कभी बीच में से पार्टीशन, कभी साइड से, कभी पूरे उठा के यहाँ पे कर लिए। तो मुझे ये बाल अच्छे लगते हैं ऐसे ही बंधे बंधे, तो मैं ऐसे ही रहती हूँ। और फिर मैं एक चीज़ और सोचती हूँ कि लोग जब बाकी लोगों को हर वक्त खुले बालों में देखते हैं तो उससे तंग नहीं आते, लेकिन उनको किसी के बंधे बाल तंग करते हैं। मेरी खुद की फ्रेंड्स, लाइक मेरी जो बचपन की फ्रेंड्स हैं, वो भी जब मेरे पिक्चर्स कभी देखती हैं, मैं फेसबुक पे लगा दूं या अभी तो यूट्यूब पे भी देखती हैं, तो मुझे बोलती हैं कि गुल प्लीज़ अपने बालों का <laughs> स्टाइल तो चेंज कर लो, सब कुछ चेंज हो गया, ये चेंज नहीं हुआ। तो मैंने बोलती हूँ कि मैं आज से दस पंद्रह साल पहले भी ऐसी थी, और अगर अल्लाह ताला ने ज़िंदगी दी, अगर इतनी ज़िंदगी है कि हमने और पंद्रह बीस साल जीना है, तो भी आपको मेरे बाल ऐसे ही नजर आएंगे, क्योंकि मुझे ऐसे ही कंफर्टेबल फील होता है। तो ये था जी परांदा जो वो लेके आई हैं, और ये दो तीन बूंदे चूड़ियाँ और फिर कुछ फूड की चीज़ें वो मैं आपको नीचे लेके जाती हूँ, क्योंकि वो नीचे पड़ी हैं किचन में, वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ। बस मैंने ये चीज़ें आपको दिखानी थी, मैंने कहा आपको पाकिस्तान की सौगात दिखा देती हूँ। उम्मीद करती हूँ आपकी चीज़ें अच्छी लगी होंगी, और आप लोग मुझे बताइएगा कि आप लोग क्या परांदा पहनते हैं कि नहीं पहनते हैं, तो आपको अच्छा लगता है कि नहीं लगता, क्योंकि मुझे तो अब हेडेक होता है, मैं तो कोई ब्रेड बना लूँ, कोई बालों का स्टाइल बनाऊँ तो मुझे हेडेक स्टार्ट हो जाता है। कभी बहुत मेरा दिल कर रहा हो ना कि मैंने ब्रेड बनानी, तो मुझे आप यकीन करें मुझे टायलेनॉल खानी ही पड़ती है, क्योंकि मुझे पता होता है कि जो एंड अप होना है ना वो मेरा ऐसे ही होगा हेडेक के साथ। तो चलें जनाब, अभी मैं आपको नीचे लेके जा रही हूँ, तो जाना नहीं जाना स्कूल, ये वीडियो लंबी हो गई तो वो फिर वो निकल जाएगा। तो मैं जाती हूँ उसको स्कूल भेजती हूँ, बच्चों को स्कूल भेजती हूँ, फिर आपको यहीं से आपका व्लॉग हम कंटिन्यू करेंगे। तो चलें लेट्स गो टुगेदर।
स्कूल भेज दिया, मैंने कहा आपको जल्दी से दिखा दूँ। <laughs> मिठाई भी ये वाली है जी मिठाई, और ये है जी chilgoza.
यस जी, बहुत सालों बाद खाने वाली हूँ। यहाँ से कॉस्को से एक दो दफ़ा लेके खाए हैं मैंने, लेकिन वो आपको पता है छिलके के बगैर होते हैं और उनका टेस्ट मुझे काजू की तरह लगता है। लाइक ये मुझे बहुत लाइक पाकिस्तान वाला टेस्ट नहीं आता उनमें मुझे। तो ये हैं जी chilgoze, और आप देखिए बड़ी अच्छी क्वालिटी के लग रहे हैं, इतने मोटे मोटे और इतने लंबे लंबे हैं। और अभी हमने इसको टेस्ट नहीं किया, टेस्ट करेंगे तो फिर मैं आपको बताऊंगी कि कैसे निकले हैं chilgoze. ख़ास सौगात आई है जी पाकिस्तान से, ये मुझे और नवीद को, हम दोनों को बड़े ही ज़्यादा पसंद है। लास्ट टाइम हम हमने मंगवाए थे पाकिस्तान से, तो मेरे बच्चों को तो पसंद नहीं आए थे, छील के देती थी तो खाते थे, वरना कहते थे कि अम्मा ये कौन इतनी मेहनत करके इन नट्स को खाई, ये तो बड़े मुश्किल से खाए जाते हैं। तो उनको बल्कि ये, ये जो कॉस्को वगैरह से मिलते हैं वो अच्छे लगते थे, तो मुझे वो इतने ज़्यादा पसंद नहीं है। तो चलें जनाब, ये chilgoze हैं और ये हैं दो तरह की मिठाइयाँ। मुझे नहीं पता ये कौन सी मिठाई है, बस ये मिठाई है। ये है जी एक मिठाई, आप लोग देख लें, आप लोगों को शायद पता हो, ये सॉफ्ट सी है कोई, I don't know है क्या, मुझे नहीं पता, टेस्ट नहीं किया मैंने। और ये है या गाजर का हलवा या गजरेला, इसे आप जो भी बोलते हैं, क्योंकि ये बड़ा ही वो हमारे जहाँ से मैं बिलोंग करती हूँ चिन्योट से, वहाँ पे हम लोग गाजर का हलवा बोलते थे जो ताज़ा बनता था, गजरेला उसको हम बोलते थे, कि वो सूखा सूखा होता था और वो हम खाया करते थे। जब मैं इधर कनाडा में आई तो मैंने वो घर में बनाना शुरू किया, जिसे हम गजरेला कहते थे। तो लोगों ने कहा नहीं नहीं ये गजरेला नहीं, ये गाजर का हलवा है, गजरेला तो होता है जो खीर की तरह गाजर का बनता है। तो मुझे नहीं पता जनाब, जहाँ से हम बिलोंग करते हैं हम तो गजरेला किसी और को कहते थे। तो अब आप देख लें इसको क्या बोलते हैं। ये है जी एक ये मिठाई और एक ये मिठाई है जी, बस ये दो मिठाइयाँ साथ में chilgoze. मैंने कहा कल क्या दिखाऊंगी, ये भी आपको दिखा दूँ। और पहले भी आपने देख ली जो चीज़ें वो लेके आई थी, तो ये सारा सामान आया था पाकिस्तान से। अब हम इसको एंजॉय करेंगे chilgozoं को किसी मूवी नाइट पे। <laughs> मूवी देखेंगे साथ साथ chilgoze खाएंगे और फिर हमारी उंगलियां ज़ख्मी हो जाएंगी। चलें, ये थी चीज़ें जो मेरी फ्रेंड लेके आई है, तो मैंने कहा आपको दिखा देती हूँ।
तो अब जनाब बारी आ गई है दजाना के स्कूल जाने की। दजाना रेडी हो चुका था और ज़रा आपको मैं अभी बाहर की रोशनी दिखाऊंगी और आप देखिए कि दिनों का कितना फ़र्क पड़ गया, नमाज़ों के टाइम का भी इतना फ़र्क पड़ गया। पहले ऐसा होता था कि एक नमाज़ पढ़ते थे साथ ही दूसरी नमाज़, जाए ज़ोहर के साथ असर, असर के साथ मगरिब, मगरिब के साथ इशा। अब उनकी टाइमिंग में भी काफ़ी ज़्यादा फ़र्क आ गया। अब रात की जो इशा की लाइक जो मगरिब की नमाज़ होती है वो साढ़े छः बजे के करीब होती है, जो कि हमारे पास सवा चार बजे हो रही होती थी। लाइक सवा चार हमारे पास मगरिब होती थी, तो दो घंटे का फ़र्क पड़ चुका है जी मगरिब में। और मगरिब की नमाज़ का मुझे सबसे ज़्यादा फ़र्क लगता है क्योंकि वो नमाज़ जब मैं बाहर जाती थी ना कॉफ़ी पीने के लिए, तो वो मुझसे कभी कभी निकल जाती थी, तो मुझे वो बड़ा अफसोस होता था। तो फिर ये हो गया कि जब वो साढ़े चार सवा चार होती थी तो फिर तो मैं पढ़ के जाती थी, बीच में से वो चली गई थी साढ़े पाँच बजे के करीब, तो वो मेरे लिए बड़ा मुश्किल होता था। मैं क्या करती थी, इंतज़ार करती थी जल्दी जल्दी नमाज़ का टाइम हो जाए तो मैं निकल जाऊँ। लेकिन अब जैसे जैसे दिन लंबे हो रहे हैं, अब नमाज़ें आप देखेंगे इतनी लेट हो जाएंगी कि अब फिर हम लोग इस इंतज़ार में होते हैं कि अब नमाज़ का टाइम हो तो ये फ़र्ज़ अदा करें और फिर सो जाएं, क्योंकि अदरवाइज़ बहुत लंबे दिन हो जाते हैं। आजकल मैं ईशा पढ़ लेती हूँ तकरीबन कितने बजे, तकरीबन साढ़े दस एक बजे के करीब मैं पढ़ती हूँ, क्योंकि जब हम लोग जिम से आते हैं फिर हम खाना खाते हैं, खाना खाने के बाद मैं थोड़ा सा चीज़ें समेटती हूँ। फिर मैं क्या करती हूँ, फिर मैं हस्बैंड को ऊपर भेज देती हूँ कि आप जाएँ ऊपर जाके आप रेस्ट करें। बच्चों के साथ मैं बच्चों को उनकी चीज़ें दे देती हूँ, रात के सोने का पानी शानी वो फिल करके ले जाते हैं क्योंकि उन्होंने रूम्स में वाटर बॉटल्स लेके जानी होती हैं। और फिर मैं रात को ईशा पढ़ने के बाद फिर मैं ऊपर जाती हूँ अपने कमरे में, क्योंकि कमरे में नवीद ने टीवी लगाया होता तो इसलिए मैं रात को नीचे से ही नमाज़ पढ़ के ऊपर जाती हूँ। लाइक इसका मतलब ये आपको बताना ये चाह रही हूँ कि दिनों का इतना फ़र्क पड़ गया। पहले आपको याद होगा जब दजाना स्कूल जाता था तो सुबह के वक्त कितना अंधेरा होता था, लगता था काली रात है, और हमारे पास फ़जर का टाइम भी होता था। अब हमें फ़जर पढ़ने के लिए अर्ली उठना पड़ता है। खैर मैं तो जल्दी उठती हूँ, मैं तो उठती पाँच साढ़े पाँच बजे हूँ, तो मेरे पास तो स्टिल टाइम होता है, लेकिन आप सून देखेंगे कि पाँच साढ़े पाँच भी लेट हो जाएगा, हमें फ़जर पढ़ने के लिए और जल्दी उठना पड़ेगा। लाइक हमारे पास दिन बहुत लंबे हो जाते हैं, विंटर में जितने छोटे होते हैं ना, समर में उतने ही लंबे दिन हो जाते हैं हमारे पास। इन दिनों की जो रौनकें होती है वो बड़ी मज़े की होती हैं। लाइक पूरा दिन होता है आपके पास काम करने के लिए, बाहर आने जाने के लिए, घर के जो आपके वो कहते हैं ना एक्स्ट्रा चीज़ें होती हैं वो भी आप समेट लेते हैं। लेकिन इसके साथ एक जो नुकसान होता है कि आपकी नींद कम हो जाती है, क्योंकि रात को आप लेट सोते हैं, सुबह आप बहुत जल्दी उठते हैं, उसमें आपकी नींद बहुत ज़्यादा कंप्रोमाइज़ हो जाती है। तो बस है ना, आप देखा दजाना स्कूल चला गया, आज ये दोनों बहनें स्कूल जाएंगी और ये रेडी हो चुकी हैं। जिब्राइल को शौक आया था, इनके स्कूल में था आज पजामा डे था, तो पीजे डे में इसने कहा अम्मा मेरा बन बना दे, तो मैंने बन बनाया, उसके ऊपर ये हैट पहनना इसके लिए मुश्किल हो रहा था। बाहर बहुत ज़्यादा सर्दी नहीं है, लेकिन सर्दी है, माइनस सेवन एट या टेन के करीब था हमारे पास आज वेदर। तो उसने वो पहन लिया। और बैबरस को मैंने कहा एयर मफ ज़रूर लेके जाओ, क्योंकि आज उन लोगों ने जाना था वॉक करने के लिए अपनी क्लास के साथ। तो इस तरीके से बच्चियाँ ये दोनों तैयार हैं। मीकाइल अभी भी सो रहा है और मैं वॉइस ओवर तो रात को कर रही हूँ, लेकिन क्योंकि मैंने व्लॉग मॉर्निंग में ही बना लिया था, मॉर्निंग में ही मैं व्लॉग बना के फ्री हो गई थी। मीकाइल सो के उठा था तकरीबन नाइन थर्टी और वो बेहतर फील कर रहा था, लेकिन मैंने उसको दोपहर में फिर उसको मैंने जब उसको लंच वगैरह दिया तो मैंने उसको मेडिसिन दे दी। आगे बच्चों के पास आ रहा है जी long weekend, Thursday Friday no Thursday Friday Saturday Sunday, चार उनका दिन, वो कहते हैं ना उनका लॉन्ग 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 वीकेंड है, तो वो खूब इंजॉय करेंगे, मज़े करेंगे। तो मैंने कहा आपको ये भी अपडेट दे देती हूँ कि अगले दो दिन इंशाअल्लाह ताला बच्चे घर पे होंगे, तो उन घर पे होने की वजह से सोच रही हूँ कि अब मैं क्या करूँ, क्या क्या रूटीन बनाऊँगी, क्योंकि मेरे बच्चों को सबसे ज़्यादा ज़रूरी है क्या होता है मॉर्निंग में उठना, क्योंकि वो रूटीन के मुताबिक सुबह सुबह उठ जाते हैं। तो मेरा दिल करता है थोड़ी देर सो जाएँ ताकि हम लोग भी थोड़ी देर सो जाएँ और हमें भी थोड़ा रेस्ट का टाइम मिले। लेकिन ये तो डिफरेंट सिनेरियो है, क्योंकि नवीद की जॉब होगी तो हमें जल्दी ही उठना पड़ेगा। तो चलें जनाब, यही था मेरा आज का व्लॉग। उम्मीद करती हूँ मेरा आज का ये व्लॉग आपको अच्छा लगा होगा। बच्चे जा रहे हैं स्कूल, मैं करूँगी अब अपने नाश्ते की प्रेपरेशन, फिर घर के काम, रूटीन की चीज़ें। तो अभी आपसे ले लूँगी मैं इजाज़त। उम्मीद करती हूँ कि मेरा आज का ये व्लॉग भी आपने हमेशा के व्लॉग की तरह एंजॉय किया होगा। अगर अच्छा लगा है तो कल फिर वापस आइएगा मेरे इसी चैनल पे, सेम टाइम पे, सेम चैनल पे। मैं आपसे मिलूँगी एक नए व्लॉग के साथ। तब तक रखिएगा आप अपना ख्याल, मुझे रखिएगा आप अपनी दुआओं में याद। टेक केयर जी, अल्लाह हाफिज़।